क्या आपने कभी दुनिया के सबसे लंबे कुत्ते की ब्रीड को देखा है? क्या आपको पता है दुनिया की सबसे लंबी डॉगी ब्रीड कौन सी है? काफी लोगों को ये बात नहीं पता कि फेमस काटून शो में आने वाला डॉग स्कूबी डू सबसे लंबे कुत्तों की लिस्ट में से एक है इसके साथ ही बहुत से लोगों को ये भी नहीं पता कि फेमस फुटबॉल प्लेयर मैसी का डॉग भी लंबे कुत्तों की लिस्ट में शुमार है तो चली आज आज आपको दिखाते हैं दुनिया के सबसे बड़े दस कुत्ते जिनको देखकर आप भी चौक जाएंगे तो कोल ड्रिंक और पॉपकॉन लेकर बैट जाएए क्यूंकि ये वीडियो काफी दिलजस्प होने वाली है लंबे चौडे हटे कटे दिखने वाले इस डॉग भीट का नाम कॉकेशियन शेपर्ड है जो की रश्या की एक प्रजाती है ये डॉग जितना खतरनाक दिखाई दे रहा है वाकी में ये ऐसा ही है लेकिन सिर्फ जानवरों के लिए या उन लोगों के लिए जो इसको या इसके मालिक को नुकसान पहुचाएंगे इस डॉग को गाड डॉग के रूप से इस्तिमाल किया जाता है जो की गाए, भेड और बकरी की वॉल्फ जैसे जानवरों से रक्षा करते है और हरानी की बात है की वॉल्फ इन कुत्तों से डरते भी है क्यूंकि ये साइज में वॉल्फ से डबल होते है अगर बात करें उनकी लंबाई की, तो इनकी लंबाई करीब 23 इंच से 30 इंच तक बढ़ती है वही अगर बात की जाए इनकी वजन की, तो इनका वजन करीब 50 से 100 किलों तक हो सकता है जो की एक कुत्ते के हिसाब से काफी ज्यादा है अब आपको दिखाते है Caucasian Shepherd Breed का एक कुत्ता जिसका नाम Aries है ये एक खास किस्म का कुत्ता है, जिसकी लंबाई 35 इंच है इसकी लंबाई के चलते इसको सबसे लंबे Caucasian Shepherd का खिताब तक मिल चुका है इस वीडियो में आगे काफी कुछ है, तो सबसे पहले चैनल को सबस्क्राइब कर ले इस कुत्ते के नाम पर बिलकुल मत जाईएगा इसका सिर्फ नाम कंगाल है, लेकिन ये लंबी हाइट के साथ-साथ दुनिया के सबसे खतरनाक कुत्तों में से एक है इस डॉक के जबडे दुनिया में पाए जाने वाले सभी डॉक के जबडों से ज्यादा खतरनाक है अगर ये किसी पर हमला कर दे, तो उसका बचपाना काफी मुश्किल है ये कुत्ते 30 से 34 इंच तक लंबे हो सकते है बात की जाए इनके वजन की, तो इनका वजन करीब 48 से 60 किलों तक हो सकता है ये कुत्ते काफी पावफुल होते है, इतने ज्यादा कि एक ट्राक्टर तक को खीट सकते है साथ ही ये 55 किलोमीटर प्रति घंटे की रफतार से कई घंटों तक दौड सकते है वो भी बिना रुके और बिना ठके तो है ना ये कमाल का डॉग अगर आपको ये डॉग पसंदाया हो, तो हमें कॉमेंट करके जरूर बताए इस ब्रीट के डॉग को आपने जरूर देखा होगा अपने आसपास नहीं तो टीवी में या फिर फोटोज में तो देखा ही होगा क्यूंकि इस डॉग की एक अलग ही फैन फॉलोइंग है वो इसलिए क्यूंकि ये फेमस फुटबॉल प्लेयर मैसी का कुत्ता है मैसी के इस कुत्ते का नाम हल्क है जिसके साथ वो अकसर सोशल मीडिया पर फोटो पोस्ट करते रहते है अगर बात करें दॉग दे बॉर्डो ब्रीड के कुत्तों की लंबाई की तो इनकी हाइट 23 इंच से 27 इंच तक बढ़ती है और इनका वजन 64 से 65 किलो तक होता है गोल्डन कलर के साथ ये कुत्ते fit और masculine body के होते है इनको अगर ठीक से train किया जाए तो ये अपने परिवार की काफी अच्छे से सुरक्षा करते है यहां तक की ये कुत्ते बच्चों के साथ भी काफी friendly होते है लेकिन सिर्फ तब ही जब इनको इस चीज की training मिली हो इन कुत्तों को socialize करना और training देना काफी जरूरी होता है क्यूंकि इसके बिना ये खतरनाग भी साबित हो सकते है इस breed के कुत्तों को शायद आप स्कूबी डू के नाम से जानते होंगे लेकिन असल में इस breed का नाम दे ग्रेट डेन है इनको German Mastiff या फिर डाच्चे डॉके भी कहा जाता है दे ग्रेट डेन की इस प्रजाती की height करीब 32 इंच तक लंबी हो सकती है अगर ये अपने दोनों पैरों पर खड़े हो जाए तो ये आम इंसान से भी उचे दिखाई देते है वैसे तो ये डॉक देखने में काफी खतरनाक दिखाई देते है लेकिन असल में इनका nature काफी caring और प्यारा होता है जिसकी बज़े से लोग इनको घरों में पालना काफी पसंद करते है इनको पालने की एक खास बात ये भी है कि ये बच्चों के साथ काफी अच्छा भीएव करते है ये ना तो बच्चों को नुकसान पहुचाते है और ना ही उनको कोई नुकसान होने देते है ये डॉग जिस परिवार में भी रहता है उस परिवार की जान बचाने के लिए कुछ भी कर सकता है इन डॉग्स की एक खास बात ये भी है कि ये दौडने में माहिर होता है इरिश वोल्फाउंड डॉग दुनिया के सबसे बड़े कुत्तों के लिस्ट में शामिल है क्यूंकि उनकी हाइट करीब 25 इंच से 32 इंच तक बढ़ सकती है अगर ये अपने दोनों पेरों पर खड़े हो जाए तो इनकी हाइट करीब 6 फीट तक पहुच जाएगी जो की कुत्तों के लिहाज से काफी ज्यादा बड़ी है अगर बात की जाए उनकुत्तों के अपीरिंस की तो इनका अफ़र बाकी कुत्तों से थोड़ा अलग दिखाई देता है वैसे तो ये कुत्ते सुभाव में आलसी होते है और ज्यादा तर सोना पसंद करते है लेकिन अगर इनको एक बार घर से बाहर निकाल दिया जाए तो ये दोड लगाने में सब को पीछे छोड़ देते है ये बाकी कुत्तों के मुकाबले काफी तेजी से दोड़ते है लंबी हाइट और दोडने के हुनर के बाद भी इन कुत्तों को गार डॉग के रूप में इस्तमाल नहीं किया जाता क्यूंकि ये किसी भी स्ट्रेंजर के साथ आसानी से घुल मिल जाते है और उनसे दोस्ती कर लेते है तो अगर आपको डॉगी की ये ब्रीट पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक देना तो बनता है इस डॉग की ब्रीट को संभालना कोई आसान काम नहीं है करीब 28 इंच की हाइट और 80 किलो वजन के साथ इस डॉग को संभालना काफी मुश्किल है ये आसानी से 1200 किलो गाड़ी को खीट सकते है तो फिर सोचिए कि ये 70-80 किलो के किसी इनसान का क्या हाल करेंगे ताकतवर होने के साथ ही ये डॉग सबसे पुरानी डॉग ब्रीड में से एक है ये करीब 4000 साल पुराना है उस जमाने में लोग इन कुतों का इस्तिमाल करके खुद की सुरक्षा करते थे अब आप ज़रा इस डॉग को देखिए ये है दुनिया का सबसे बड़ा एलबाई डॉग जिसका नाम बुल्डोजर है अट्राक्टिव परसनालिटी और अच्छे नेचर की वज़र से इसने अभी तक कई अवार्ट जीते है इसके अलावा डॉग फाइटिंग के लिए भी इसको कई अवार्ट मिल चुके है इनका गुस्सा सिर्फ दूसरे कुतों के लिए है अपने घर के मालिक या उनके परिवार के लिए नहीं अगर बात करें इन कुतों के नेचर की तो ये ट्रेनिंग के बाद आसानी से घर में रखे जा सकते है यहां तक की बच्चों के साथ भी ज्यादातर फिल्मों में दिखाये जाने वाले ये वुल्फ डॉक दिखने में काफी खतरनाक लगते है इनकी लंबाई करीब 26 से 34 सिंच तक हो सकती है वही अगर बात करें इनके वजन की इनका वजन 55 किलो तक हो सकता है असल में जर्मन शेपर्ड और हस्की डॉक्स का क्रॉस वुल्फ से कराया जाता है जिससे वुल्फ डॉक बनता है ये आदे वुल्फ होते है और आदे डॉक होते है जिसकी वज़े से ये और ज्यादा खतरनाक हो जाते है और इसका सबूत ये है कि जब ये कुत्ते अस्थित्व में है तब से उन्होंने दुनिया के सबसे खतरनाक कुत्तों की लिस्ट में अपना नाम दाखिल किया हुआ है इन वॉल्फ डॉग की सूंगने की शक्ती कमाल की होती है जहां एक जर्मन शेपर्ड किसी इनसान को 6 मिनिट में ट्राक करता है वही ये वॉल्फ डॉग किसी भी इनसान को 1 मिनिट में ट्राक कर लेता है इसके साथ ही इनके जबडे भी काफी ताकतवर होते है अगर ये किसी क पकड़ ले तो फिर उसका बचपाना काफी मुश्किल है अगर आप इन वुल्फ डॉक को पालना चाहते है तो इसके लिए आपको 24 शे 26 इंच तक होती है और इनका वजन करीब 70 किलो तक हो सकता है लेकिन इन डॉक्स का फर काफी ज्यादा हैवी होता है जिसकी वजह से यह ज्यादा मोटे दिखाई देते हैं भारी भर खम और खतरनाक देखने के साथ साथ ये डॉग किसी को भी चारो खाने चित कर सकते है मोटे होने की वज़े से इनका स्टैमिना कम नहीं होता ये आम डॉग की तरह ही दोड सकते है और अपनी और अपने मालिक की जान बचा सकते है इनकी एक खास बात ये भी है कि ये दुनिया के लंबे डॉग होने के साथ साथ दुनिया की सबसे महेंगी कुत्तों की लिस्ट में भी शामिल है इस ब्रीड का एक पपी लाखों में बिकता है इनको खरीदने की शुरुवात एक लाख से लेकर 25 लाख तक है लंबे बड़े और मस्किलर ब्रीड वाले ये डॉगो अरजन्टीनो डॉग को पालना कई देशों में बैन है क्यूंकि इनका सोभाफ काफी गुस्से वाला होता है और इनको सम्हाल पाना बहुत ही मुश्किल है यहां तक कि UK जैसे देश में इनको पालने के लिए स्पेशल पर्मिट लेना पड़ता है वो भी ऐसा पर्मिट जो किसी हतियार को रखने के लिए चाहिए होता है क्यूंकि इन डॉक्स को बनाया ही गया है शिकार करने के लिए 27 इंच तक की हाइट के साथ इस डॉक के चुंगल से किसी शिकार का निकल पाना काफी मुश्किल है यह अपने शिकार का पीछा घंटो दौर लगा कर सकता है एक बार अगर यह गुसे में आ जाए तो इसको सम्हाल पाना उतना ही मुश्किल है जितना किसी बुल को लाल कपड़ा दिखाने के बाद सम्हालना है इसके इसी बरताफ की वज़े से लोग इसको पालना पसंद नहीं करते लेकिन हाँ वो लोग इसको पाल सकते है जिनको खत्रों से खेलने का शौक है आप इस डॉग की शकल पर मत जाएए क्यूंकि ये ऐसा डॉग है कि इसके हत्ते कोई चड़ जाए तो ये उसको छोड़ता नहीं है लगबग 36 इंच की लंबाई के साथ इनका वज़न करीब 82 किलो तक हो सकता है दुनिया में अभी तक का जो सबसे बड़ा और भारी सेन बढ़ना डॉग देखा गया है उसका नाम बेनेडिक टाइन है इस डॉग का वज़न करीब 161 किलो था जो की एक बेर के बराबर का साइज है अब आप इस बात से अंदाजा लगा सकते है कि ये डॉग कितना बड़ा रहा होगा अगर बात करें इनके नेचर की तो इनका नेचर फ्रेंडली होता है तो ये थे दुनिया के दस सबसे बड़े कुत्ते जिसमें कुछ बड़े होने के साथ साथ खतरनाक है तो कुछ क्यूट लेकिन ज्यादा तर मनुशों के साथ फ्रेंडली नेचर के है और होंगी भी क्यों नहीं है तो आखिर प्यारे प्यारे डॉगी ही ना तो इन सब में आपको कौन सा डॉगी सबसे ज्यादा पसंदाया हमें कॉमेंट करके जरूर बताए साथ ही वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे और प्रेस करे बेल आइकन